इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
मुसलमान ममालिक में सबसे पहले जिसने इसराइल को तस्लीम किया था वो टर्की था। तो बहुत लोगों ने मुझे बुरा भला कहा और उन्होंने हेट मैसेजेस भी किए, मुझे व्हाट्सएप पे भी किए, फ़ोन्स भी किए लोगों ने, मुझे कमेंट्स में भी लोगों ने अपनी राय दी। असल में वजह यह है कि हम एक जज्बाती कौम है, हम मुतालिया नहीं करते, हम पढ़ते नहीं हैं, तारीख़ से हम सीखना नहीं चाहते। और हकीकत यह है कि अगर हम तारीख़ थोड़ी पढ़ लें तो हमारे आने वाले जो फ़ैसले हैं उनमें बेहतरी हो सकती है, हम कोई दानिश से फ़ैसले कर सकते हैं बजाय जज्बात से। अब आपको मैं चंद चीज़ें बताऊं कि मुत्तहिदा अरब इमारात के इसराइल को तस्लीम करने के बाद अरब ममालिक पर फ़लस्तीन से गद्दारी और इनकी पीठ में छुरा घोंपने के इल्ज़ामात लगाने वाले तैयब उर्दगान ने अमरीकी पाबंदियां लगने के अगले दिन इसराइल से दो साल से मुनक़ता ताल्लुकात अचानक बहाल करके पाकिस्तान समेत दुनिया भर को हैरान कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया? ऐसा करने से मशरिक़ वुस्ता की इंतहाई पेचीदा सियासत तो मज़ीद पेचीदा हो जाएगी। क्या तैयब उर्दगान को इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि तनाव की पॉलिसी से उन्होंने टर्की को दुनिया में तन्हा कर दिया, आइसोलेट कर दिया? सऊदी अरेबिया से टर्की की लड़ाई, आर्मीनिया से उनकी लड़ाई, फ्रांस से उनका फंडा, ग्रीस से उनका फंडा, साइप्रस से उनकी लड़ाई, मिस्र, शाम और लिबिया समेत दुनिया भर में तनाज़ात के अंदर तुर्की का किरदार और अब अमेरिका की तरफ से पाबंदियाँ। इन तमाम लड़ाइयों का मकसद क्या इस्लामी दुनिया को गुमराह करना था कि वाकई अपने मुल्क के लिए कोई भलाई थी, अपने मुल्क में मजहबी सपोर्ट को अपने साथ करना था, या वाकई टर्की को इस्लामिक ब्लॉक की जगह लेकर दुनिया भर में कमज़ोर मुसलमान ममालिक की आवाज़ बनना चाहते थे? आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताऊं कि इस मसले से मुतल्लिक उठने वाले सवालों के जवाब आपको मिल जाएं और हकाइक आपके सामने हों। जब मैंने इस बात से याद करें पर्दा उठाया था कि टर्की मुसलमान ममालिक में पहला मुल्क था जिसने इसराइल को तस्लीम किया था, तो बड़े नाम नहाद सियासी मुफक्किरीन टर्की के दिफा में निकल आए थे, मुझे बुरा भला कहना शुरू हो गए थे। भाई ये तो तारीख़ है, उन्होंने किया था। क्यों? क्योंकि उन्हें हकीकत से कुछ लेना देना नहीं। उन मुफक्किरीन की बात करो, उन्होंने तो वो बात करनी है जो लोग सुनना चाहते हैं और जो लोगों का दिल करता है सुनने को। मैं आपको एक सच बता रहा हूं और मैं आपको हकीकत बता रहा था। अब टर्की ने बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी शर्त के, बगैर फ़लस्तीनियों को हकूक़ दिलवाए यक तरफा इसराइल से ताल्लुकात बहाल कर लिए। तो इस बारे में अब सारे नाम नहाद सियासी मुफक्किरीन का क्या कहना है?
पाकिस्तान का वो ब्लॉक जो बनने से पहले ही टूट गया, उसके बारे में क्या ख्याल है? टर्की, ईरान, चाइना और पाकिस्तान के ब्लॉक की बढ़के मार कर हमने सऊदी अरेबिया को भी नाराज़ किया। पाकिस्तान को क्या फ़ायदा मिला उसका? कभी हम कहते हैं कि अरब इमारात से पाकिस्तान के मामलात बिल्कुल ठीक है, लेकिन फिर हमारे वज़ीर ख़ारजा कहते हैं कि ये मसला हल हो जाएगा। जब मसला है ही नहीं तो हल क्यों कर रहे हो भाई? हमें असल बात तो बताओ। क्या इस बात में कोई शक है कि तैयब एर्दोगान की पहली जिम्मेदारी तुर्की के मफाद को देखना है, जबकि पाकिस्तान की पहली तरजीह पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है और होना चाहिए। कोई भी कौम अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ उस वक्त कर सकती है जब वो हकाइक से आगाह हो और वो सही हकाइक ही है जिनसे सही फ़ैसला करने में रहनुमाई ली जाती है। झूठ पर मबनी हकाइक से लिया फ़ैसला कभी भी ठीक नहीं हो सकता। पाकिस्तान तो वो मुल्क है जिसने 1948 से इसराइल को तस्लीम करने से इनकार कर दिया, आज तक इनकार कर रहा है। मिस्र ने 1978 में मुआहिदा किया। खुद पीएलओ यानी पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने उन्नीस सौ तिरानवे में मुआहिदा किया। उर्दन ने उन्नीस सौ चौरानवे में मुआहिदा किया। गल्फ़ ममालिक जो पहले पाकिस्तान के साथ खड़े थे या पाकिस्तान उनके साथ खड़ा था, उनमें अरब इमारात ने 2020 में मुआहिदा किया। सूडान, बहरीन, मोरक्को, इन्होंने ताल्लुकात बहाल कर लिए। पाकिस्तान ने अपनी फॉरेन पॉलिसी को रिविजिट नहीं किया। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की रियासत जिसने ये फ़ैसला करना है, उसने जब भी करना है, पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद और अपनी पॉलिसी की रोशनी में करना है। और अब कहा यह जा रहा है कि बज़ाहिर सऊदी अरेबिया का भी वही मौक़िफ़ है जो पाकिस्तान का स्टांस है कि फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत का स्टेटस मिले तो बात आगे चले। और सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान इस मामले में एक दूसरे से राब्ते में भी हैं। लेकिन हमने कभी किसी दोस्त मुल्क को इस हवाले से गुमराह करने की कोशिश नहीं की है, अल्हम्दुलिल्लाह। 1948 में इसराइल ने साढ़े सात लाख फ़लस्तीनियों को निकाल के अपनी रियासत का ऐलान किया। 1960 की दहाई में पीएलओ बनी। पहले इसका मुतालबा था कि हमें वो फ़लस्तीन चाहिए जो बरतानिया के कब्ज़े में था, यानी इसराइल का सिरे से ख़ात्मा। लेकिन फिर पीएलओ ख़ुद ज़मीन तकसीम करने पर रजामंद हो गई और फिर भी यह मसला हल नहीं हुआ। उसकी बड़ी वजूहात है। जब अरब इमारात ने इसराइल को तस्लीम किया तो टर्की के वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि तारीख़ और ख़ित्ते की अवाम का ज़मीर मुत्तहिदा अरब इमारात के इस मुनाफ़िकाना तर्ज़ अमल को फरामोश नहीं करेगा और उसे कभी माफ़ नहीं करेगा जो उसने अपने नैरो इंटरेस्ट के लिए फ़लस्तीनी मकासद के साथ गद्दारी करके की। तैयब एर्दोगान ने तो अरब इमारात के साथ अपने ताल्लुकात मुअत्तल करने की भी धमकी दे डाली। ऐसा उन्होंने क्यों किया? वो कौन से मकासद हैं जो तैयब एर्दोगान ने हासिल कर लिए और अपना सफ़ीर तेल अवीव भेज दिया? क्यों चला गया तेल अवीव अब टर्की का सफ़ीर? कहा है ना कि वो फ़लस्तीन का कॉज कहाँ है ख़ित्ते लोगों का ज़मीर? कोई और करे तो उम्मत का गद्दार।
और भाई साहब करें तो उम्मत के लीडर। बड़े ये क्या मजाक है भाई, किसको बेवकूफ़ बना रहे हो, किसको बुद्धू बना रहे हो? अगर अरब इमारात इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने पे मुनाफिक थे तो फिर उर्दगान के मुतल्लिक आपका क्या ख्याल है? आप मुझे राय दें, मैं आपको नहीं राय दे रहा। उन्होंने तो कर लिया बगैर किसी कंडीशन के, अपना सफ़ीर भेज दिया तल अवीव में। इस पर कोई ख़बर आई, इस पर कोई अखबारों में चर्चा हुआ?
तो दोस्तों ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपने इस वीडियो में देखा किस तरीके से ये पत्रकार पाकिस्तान को बता रहा है कि पाकिस्तान टर्की पर विश्वास करके अपने आप की सबसे बड़ी गलती कर रहा है। आपको पता होगा तुर्की ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा कुछ सपोर्ट नहीं किया है। तुर्की को पाकिस्तानी केवल इस हिसाब से लाइक करते हैं क्योंकि वहाँ से मुस्लिम उम्मा, जो आपको पता है मुस्लिम उम्मा जो ऑटोमन एम्पायर थी वहाँ से चलती थी वो। और आपको पता है कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट मतलब भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश और श्रीलंका भी ऐड कर लें आप, इसमें जब खिलाफत आंदोलन उठा था 1922 में, उस समय गांधी जी ने भी उस आंदोलन में पार्टिसिपेट किया था, जिसके बाद आपको पता है खिलाफत तो रही नहीं, लेकिन यहाँ पर ये लोग उर्दंद मचाते रहे। खिलाफत बंद होने पर इन्होंने काफ़ी आक्रोश दिखाया था। उसी का रूहानी प्यार अभी तक यहाँ के मुसलमानों में टर्की के प्रति है। और पता है आपको पाकिस्तान में जो मुसलमान हैं वो टर्की को अपना रूहानी मतलब बड़ा भाई बोलने या बाप बोलने मानते हैं। आपको पता है तैयब एर्दोगान को यहाँ तक ऐसे पोल हुए थे कि लाहौर में अगर वो किसी भी कोई भी इलेक्शन लड़ें तो 80 परसेंट से ज़्यादा वोट उन्हें बड़े आराम से मिल जाएंगे, चाहे वो कोई भी हो उनके अगेंस्ट में। ऐसे कुछ पोल्स हुए थे पाकिस्तान में। तो दोस्तों तैयब एर्दोगान जो हैं, उन्होंने जब यूएई ने इजराइल से संबंध बनाए थे उस दौरान क्या किया था इन्होंने, ऐसा कुछ गेम खेला था इन्होंने, तुरंत दूसरे दिन यूएई से संबंध किए थे ख़त्म। आपको पता है अरब देशों और टर्की की बिल्कुल भी नहीं बनती है, यहाँ तक कि अरब देश के और टर्की देश के जो एक दूसरे के जो टीवी शोज़ हैं वो भी एक दूसरी कंट्री में बैन होते रहे हैं। तो दोस्तों इन्होंने बड़ा हीरो टाइप से किया इजराइल के जो मतलब रिलेशनशिप नॉर्मल हुए थे, मतलब ये खुद रिश्ते रख सकते हैं, लेकिन अगर अरब देश इजराइल के साथ रिश्ते रखते हैं तो ये अपना मतलब होशियार बनते हैं, मतलब अपना रिएक्शन बड़ा बहुत ख़तरनाक देते हैं। अब इन्होंने टर्की के साथ खुद ही नए रिलेशनशिप बना लिए हैं। टर्की ने इजराइल के साथ अब रिलेशनशिप नॉर्मल की है, अपना जो है एम्बेसी वहाँ पर फिर से ओपन कर दिया, अपना यहाँ से एम्बेसडर भेज दिया है। और आपको पता है एयरलाइंस भी कंटिन्यूसली चालू हो गई है और काफ़ी इनका बिजनेस भी है। तो आप समझ सकते हैं पाकिस्तान, जिसमें हर पाकिस्तानी के अंदर बचपन से एक टीका लगाया जाता है इजरायली हेट्रेट का, वो इजरायली हेट्रेट इतनी ज़्यादा है पाकिस्तान में कि आप समझ लें जितनी हिंदुओं के प्रति है उतनी ही इजरायली यहूदियों के प्रति है, इतनी हेट्रेट है वहाँ पर। अगर इजराइल का नाम भी अगर पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर ले दे कि हम इसराइल को एज अ कंट्री कंसीडर करते हैं तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की एक हफ्ते के अंदर हत्या हो सकती है। ऐसा कुछ लोग बोलते हैं, जैसे कि जैद हामिद ने बोला था, इमरान खान अगर ऐसा बोलेगा उसी दिन उसकी गर्दन तन से अलग कर दी जाएगी। इस तरीके की बातें तक हो चुकी हैं पाकिस्तानी media में दोस्तों। तो आपको बता दें, अब उनका रूहानी बाप टर्की, जो कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा बाप है और इंडियन मुसलमानों में भी टर्की के प्रति काफ़ी सॉफ्ट कॉर्नर है, और बांग्लादेश और एज़ यूजुअल आपको पता है इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये लोग अब कैसे क्या सोचेंगे कि भाई आपका ये बाप जो है ये टर्की, ये इसराइल के साथ नॉर्मल रिलेशनशिप रख रहा है, तो फिर हम क्या, मतलब हम क्या वो है क्या, मतलब बेवकूफ़ हैं क्या, हमारे साथ ऐसा गेम क्यों खेला जाता है? तो आपको पता है कि टर्की के साथ, टर्की जो पाकिस्तान के साथ गेम खेल रहा है और पाकिस्तान बेचारा इस गेम में फंसकर अरबों से अपने मतलब रिश्ते ख़राब कर चुका है। अरब अरब जो इन्हें हर वक्त भीख देते थे, पैसा देते थे, तेल देते थे, मुफ्त में इनके लोगों को वहाँ पर काम देते थे, उसके बाद अच्छा खासा पैसा वहाँ से चला जाता था, तो सब चीज़ की बैंड बजा चुके हैं इमरान खान या टर्की ने जो इनका सीना चौड़ा किया था। अब पता नहीं कितने मतलब ज़बरदस्त तरीके से इनके साथ धोखा हुआ है और ये धोखा पाकिस्तान को बहुत महंगा पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने टर्की के चक्कर में अरब देशों से रिश्ते ख़राब किए, अरब देशों के ख़िलाफ़ एक नया इस्लामी ग्रुप बनाने की कोशिश की, जिसमें आपको पता होगा ओआईसी के अगेंस्ट ये ग्रुप बनना था और ओआईसी के अगेंस्ट जो ग्रुप बनेगा और उसका जो मतलब जो बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा था पाकिस्तान, उसकी वजह से इनका जो सऊदी अरब ने पुराना कर्जा वर्जा था वो भी वापस मांगना शुरू कर दिया, इंटरेस्ट के साथ शुरू कर दिया। आपको पता है सूदखोरी इस्लाम में हराम है, लेकिन सऊदी अरब ने इंटरेस्ट के साथ कर्जा ज़रूर लेना किया। और उसके बाद क्या किया, पाकिस्तानियों के वीज़ा बैन लगा दिया, पाकिस्तानियों के पासपोर्ट पर बैन लगा दिया, मतलब पाकिस्तानी घुस ही नहीं सकते सऊदी अरेबिया और यूएई में। अभी फ़िलहाल तो यही सिचुएशन है, बाद में पता नहीं कुछ भी हो सकता है। तो इस तरीके का कांड कर चुका है सऊदी अरेबिया और इसकी गलती पाकिस्तान के साथ जो डबल गेम खेल गया टर्की। अब आप सोचें कि पाकिस्तान जो टर्की की दम पे इतना कुछ कर रहा था और टर्की ने ही इसराइल को कंसीडर कर लिया, तो अब आप सोचें कि पाकिस्तान बेचारे जो पाकिस्तानी हैं जो टर्की को अपना रूहानी बाप मानते हैं, आप मानेंगे नहीं सोशल media में ये लोग तैयब एर्दोगान की फ़ोटो लगाते हैं, मतलब अपनी डीपी में, और India हो पाकिस्तान हो बांग्लादेश में इतना मतलब बिग फैन तैयब एर्दोगान इस तरीके के जो वायो वगैरह में ऐसे कुछ लिखे रहते हैं डायलॉग। अब बताइए आप, इनका तो ज़बरदस्त तरीके से कटा है, मतलब बहुत गंदा कटा है, मतलब वो पहले वाला जो कटता उससे भी ज़्यादा गंदा कट गया है। मतलब अब क्या बोलूँ मैं, समझ में नहीं आ रहा कि अब ये पाकिस्तान का रिएक्शन क्या होगा। पाकिस्तानी media इस मामले में बिल्कुल शांति से मतलब निकाल रही है, उनके media में सांप सूंघ गया, इस टॉपिक को कवर ही नहीं किया जा रहा है। तो दोस्तों ये टॉपिक अगर इस पे कोई नया वीडियो आता है पाकिस्तान की तरफ से तो ज़बरदस्त मज़ा आएगा देखने को, तो आपको वो वीडियो मिलेगा इसी चैनल में। आप प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।